Hello friends, कैसे हो आप लोग। हम अब तृतीय अध्याय पढ़ रहे थे, ऋतुचर्या अध्याय। हमने काफ़ी सारी चीज़ों की बात कर ली थी और काफ़ी सारी चीज़ों की बात आज हम करेंगे। तो देखिए, उसको पढ़ने से पहले हमारा रोज़ का नियम क्या है, समराइज़ करना, जिससे क्या हो पुराना पढ़ा हुआ रिवाइज हो जाए। और सॉरी कर, माफ़ी चाहूँगा, काफ़ी दिनों बाद वीडियो आ रही है, थोड़ा टाइम वगैरह नहीं मिल पाया था इस बार। तो शुरू करते हैं फिर। देखिए देखिए शुरू करने से पहले कुछ लोगों के कमेंट्स आए थे और मैसेजेस भी आए थे कि सर जठराग्नि कैसे बढ़ाएं, कैसे प्रदीप्त करें। तो देखिए, जठराग्नि जो है वो काफ़ी चीज़ों पर डिपेंड करती है, समझ रहे हो ना, काफ़ी चीज़ों पर डिपेंड करती है, जैसे कि काल, प्रकृति, ऋतु, व्यक्ति की प्रकृति कैसी है, व्यक्ति की एक्टिविटीज़ कैसी हैं, फिजिकली एक्टिव है या इनएक्टिव है, इन सब पर डिपेंड करती है। जैसे कि अगर पुरुष जो है वात ऋतु, वात प्रकृति का है तो उसकी जठराग्नि विषम होगी, और अगर पित्त प्रकृति का है तो उसकी जठराग्नि नॉर्मल सी बात है ज़्यादा रहेगी, जिससे उसको भूख भी अच्छी खासी लगेगी। तो एक तो इस पर डिपेंड कर रही है, एक ऋतु पर डिपेंड कर रही है। जैसे कि अगर शिशिर और हेमंत यानी कि शीत ऋतुएं चल रही हैं तो उसकी नॉर्मल सी बात है जठराग्नि प्रदीप्त हो जाएगी, सबकी प्रदीप्त हो जाती है, ठीक है। तो इस टाइम भूख भी ज़्यादा लगेगी, इसलिए जाड़ों में ठंडों में भूख ज़्यादा लगती है, क्योंकि इस टाइम हमारी जठराग्नि क्या होती है, मैक्सिमम पहुंच जाती है, इसकी वजह से बल भी बढ़ जाता है। तो हम एक रिलेशन में ये भी कह सकते हैं जिसकी जठराग्नि जितनी मजबूत होगी वो उतना ही बलवान होगा। क्यों? क्योंकि वो जो कुछ भी खाएगा वो जल्दी हजम कर लेगा और वो उसके शरीर को लगेगा, ठीक है। अब देखिए, काफ़ी कुछ रोग होते हैं, तो सबसे पहले हमारा प्राइम मोटिव होता है कि जठराग्नि को प्रबल कर देना। जैसे कि अगर किसी को बुखार भी आ रहा है तो उसमें क्या होती है, जठराग्नि कमज़ोर पड़ जाती है, तो जिसकी वजह से भूख नहीं लगती पेशेंट को और वो कमज़ोर होता जाता है। तो हमारा प्राइम मोटिव रहता है उसको हल्का स्निग्ध भोजन दे के उसकी जठराग्नि को धीरे धीरे मजबूत करें। अगर आप एकदम उसको हैवी खाना दे देंगे तो वो भी नहीं खा पाएगा वो, इसलिए हमेशा स्टार्टिंग कैसे करें, हल्का छुका और स्निग्ध भोजन से स्टार्टिंग करें, समझ रहे हो ना। तो देखिए, अब जठराग्नि बढ़ाएं कैसे सर? देखिए, औषधि की बात मैं अभी नहीं करूँगा, क्योंकि औषधि की अभी आपको इस एज में ज़रूरत भी नहीं है। अगर आपको अपने ऊपर ही अप्लाई करना है तो अभी औषधि की ज़रूरत ही नहीं है। आप सिंपल नॉर्मल एक्टिविटीज़ से भी अपनी जठराग्नि को बढ़ा सकते हैं। नंबर वन, आपको डेली वर्कआउट करना है, भले ही आप रनिंग करें, जिम करें या प्राणायाम वगैरह कुछ भी करें, लेकिन रोज़ आपको वर्कआउट करना है, ठीक है। इसके अलावा सुबह उठने के बाद गर्म पानी, भोजन करने से पहले गर्म पानी, और भोजन करने के तुरंत बाद नहीं, कुछ देर बाद, तीस चालीस मिनट बाद खाना की खाने के बीच में आप घूट घूट पानी पी सकते हैं, लेकिन ये नहीं गिलास भर पानी पी रहे हैं या भोजन खाने के तुरंत बाद, इससे जठराग्नि पर नेगेटिव इफेक्ट्स पड़ते हैं।
और दूसरी बात, आप स्निग्ध भोजन जरूर लें, थोड़ा बहुत घी जरूर खाएं। ये नहीं घी बिल्कुल बंद कर दिया है, नहीं, इस एज में थोड़ा बहुत घी खाना चाहिए, ठीक है। इसके बाद इतना सफिशियंट है, इससे आपको इफेक्ट्स दिख जाएंगे। इसके बाद चलो ऋतु की बात करते हैं। देखिए एक साल में छः ऋतुएं होती हैं और कितने आयन होते हैं? दो, उत्तरायण और दक्षिणायन। जो उत्तरायण होता है इसी को आदान काल या आग्नेय काल बोला गया है, समझ रहे हो ना। और जो दक्षिणायन होता है इसी को विसर्ग काल या कैसा, विसर्ग काल और एनर्जी बढ़ाने वाला काल भी बोला गया है, ठीक है। अब देखिए छह ऋतु थी, शिशिर, वसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद, हेमंत। आप भी बोली करिए, शिशिर, वसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद, हेमंत। जो शुरू की तीन है, शिशिर, वसंत, ग्रीष्म, ये किस में आती हैं? आदान काल में आती हैं, आग्नेय काल में आती हैं, उत्तरायण में आती हैं। और जो लास्ट की तीन है, वर्षा, शरद, हेमंत, ये किस में आती हैं? ये विसर्ग काल में आती हैं, दक्षिणायन में आती हैं। देखिए जो आदान काल है इसमें क्या होता है, सूर्य अपनी मैक्सिमम एनर्जी के कारण, अपने तीक्ष्ण के और उष्ण के लक्षण के कारण क्या करता है, प्राणियों के बल का अपहरण करता है, जिसके कारण व्यक्ति दिन प्रतिदिन कमजोर होता जाता है। इसलिए शिशिर में मैक्सिमम बल होगा, फिर उससे कम बसंत में हो जाएगा, फिर उससे कम ग्रीष्म में हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये आदान काल है सर, और आदान काल में क्या होता है, सूर्य बल का अपहरण करता है, ठीक है। फिर वर्षा, शरद, हेमंत, वर्षा, शरद, हेमंत ये किस में आया? ये विसर्ग काल में आया। इसमें क्या होगा, day by day increase of strength, यानी कि वर्षा में बल कम, उससे ज़्यादा शरद में, और मैक्सिमम हेमंत में। तो बात आ गई ना, उत्तरायण में किसमें मैक्सिमम था? शिशिर में। दक्षिणायन में किसमें मैक्सिमम है? हेमंत में। तो मैं कह दूं शिशिर और हेमंत में मैक्सिमम बल रहता है। क्यों सर? सर जठराग्नि मैक्सिमम होती है, शीत के पड़ने से हमारे स्रोतस अवरुद्ध हो जाते हैं, जिसके कारण अग्नि अंदर ही रुक जाती है, शरीर की भाप अंदर होने के कारण भूख ज़्यादा लगती है, हम ज़्यादा खाते हैं और जल्दी हजम भी हो जाता है और सब शरीर को लगता है, इस कारण हमारा बल बढ़ जाता है, ठीक है। इसके कारण हमने काफ़ी ऋतु में उनके आहार व्यवहार इन सब के बारे में भी पढ़ा, इन सब की, और ऋतु संधि भी पढ़ा। ऋतु संधि मतलब जहाँ दो ऋतुएं मिल रही हों, पहली सप्ताह, एक सप्ताह किस ऋतु का, जो जो ऋतु खत्म होने जा रही है, और एक शुरुआत का सप्ताह किसका, जो ऋतु स्टार्ट होने जा रही है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। विसर्ग काल परिचय हम पढ़ चुके हैं, बल का चय परिचय पढ़ चुके हैं। शीत ऋतु में मैक्सिमम होता है, वर्षा और ग्रीष्म में कैसा होता है, कैसा होता है जल्दी बताइए, सबसे लो।
और शरद और वसंत में कैसा होता है? मीडियम होता है, मध्यम होता है। हेमंत ऋतु से लिया हमने इनडायरेक्टली पढ़ लिया। बलवान पुरुष में शीत के कारण अवरुद्ध हो जाने से ऊष्मा बाहर नहीं निकल पाती, जिसके कारण जठराग्नि प्रबल हो जाती है। जठराग्नि थोड़ी ईंधन होने पर वायु से प्रेरित होकर धातुओं का भी परिपाक करती है। अगर मैंने बताया था, अगर आपने कुछ नहीं खाया तो जठराग्नि क्या होगी? वायु से प्रेरित होकर आसपास की धातुओं को खाना शुरू कर देगी। नॉर्मल सी बात है, अगर आप अग्नि को कुछ नहीं देंगे तो वो आपके शरीर को हानि पहुंचाएगी ही। प्रातःकाल के कर्तव्य हमने पढ़ लिए थे। रात्रि लंबी होती हैं, सुबह उठ के शौच आदि करके व्यायाम जरूर करनी चाहिए, अभ्यंग करना चाहिए, मर्दन करना चाहिए, ये सब हम पढ़ चुके थे। फिर स्नान वगैरह हमने पढ़ लिया था। निवास कहाँ? जलते हुए अंगारों से तपे हुए मकान जहाँ बाहर की शीत हवा ना आती हो, ऐसे गर्भ भूवेश में प्रवेश करना चाहिए, रहना करना चाहिए, निवास ऐसे स्थानों में करना चाहिए। शिशिर ऋतुचर्या पढ़ लिया था। ये काफ़ी कुछ हेमंत के समान होता है, लेकिन इसमें शीत अधिक पड़ने लगती है, ठीक है। वसंत हमने पढ़ लिया था, जो वसंत ऋतु इस टाइम चल रहा है। बीमारियों का काल, इसमें क्या होता है? कफ का प्रकोप होता है, जिस कारण अनेक व्याधियों की उत्पत्ति हो जाती है सर, ठीक है। पान विधि हमने पढ़ ली थी। पान विधि की बात करें तो किस ऋतु में पान विधि खाएंगे करेंगे? पान का सेवन किस ऋतु में बताया गया है? बसंत ऋतु में बताया गया है सर। सर ग्रीष्म ऋतु मैंने पढ़ लिया था। ग्रीष्म ऋतु में क्या होता है? सूर्य अपनी किरणों के कारण संसार के जलीय अंश को सुखा देता है। इस कारण क्या होगा? कफ का क्या होगा? कफ का शमन हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप इसको प्रैक्टिकल लाइफ में देखें तो देखिए ये जो बीमारी है, ये आप कह रहे हैं मई में क्या है इसका, मई में क्या चलेगा अभी ये दस पंद्रह दिन इसका और बढ़ेगी। क्यों? कफ वगैरह और बढ़ेंगे, लोगों को अस्थमा अटैक और पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि अभी एक वसंत ऋतु चल रही है, कफ का प्रकोप होगा, फिर धीरे धीरे शांत हो जाएंगे। क्यों? बसंत ऋतु चली जाएगी, ग्रीष्म ऋतु आ जाएगी, जलीय अंश सूख जाएगा, कफ वगैरह की प्रॉब्लम लोगों को कम होती जाएगी, इसलिए लोग घबराना भी छोड़ देंगे, भ्रम भी छोड़ देंगे। क्यों? क्योंकि आजकल लोग नॉर्मल सर्दी खांसी को भी कोरोना समझ रहे हैं। मैं ऐसा नहीं कह रहा उनको कोरोना हो नहीं सकता, लेकिन ये भ्रम ज़्यादा फैल रहा है, ठीक है। ग्रीष्म ऋतु में क्या बताया गया है? सत्तू का सेवन बताया गया है, मद्य का सेवन बताया गया है। मद्य सेवन बिल्कुल नहीं बताया गया इसमें, ना ना करें और पिएं तो ज़्यादा पानी मिलाकर पिएं। क्यों? क्योंकि अल्कोहल क्या करता है? डिहाइड्रेशन ऑफ बॉडी करता है। और वैसे ही नॉर्मल भी ग्रीष्म ऋतु में क्या है, क्योंकि सूर्य किरणें क्या कर रही हैं? नॉर्मली डिहाइड्रेशन जलीय अंश को सुखा रही हैं, ऊपर से आप अगर अल्कोहल ले रहे हैं तो और डिहाइड्रेशन होगा।
चलिए इसके बाद वर्ष, वर्षा ऋतुचर्या से हमको प्रारंभ करना था। देखिए हमने छह ऋतु पढ़ी, शिशिर, वसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद, हेमंत। तो ये वर्षा ऋतु है, ये कौन से काल में आई है? ये विसर्ग काल में आई है। तो अब क्या होगा, वर्ष, वर्षा ऋतु से बल बढ़ना शुरू होगा। मैं ये नहीं कह रहा वर्षा ऋतु में बल बढ़ जाएगा एकदम से, नहीं, वर्षा ऋतु से बढ़ना शुरू होगा। देखिए आदान काल के प्रभाव से दुर्बल शरीर वाले प्राणियों की पहले से ही मंद हुई अग्नि इस ऋतु में वात आदि दोषों से और भी अधिक मंद पड़ जाती है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि क्या होगा, वर्षा ऋतु में वात का प्रकोप होता है, जिस कारण जो हमारी अग्नि पहले से ही मंद हो गई थी गर्मी के कारण, वो और मंद पड़ जाएगी, क्योंकि उक्त वह दोष जल के बाहर से लटकते हुए बादलों द्वारा आकाश में छाए रहने पर तुषार युक्त अतएव शीतल वायु के स्पर्श से पृथ्वी में से निकलने वाली भाप के प्रभाव से आहार के अम्ल विपाक होने से, ये विपाक मैंने पहले ही बोल देता, आपको याद करना है कि किस माह में कौन सा, ये मैं करवा भी चुका हूँ याद। इस काल में होने वाले मैले जल के प्रयोग से तथा जठर अग्नि के मंद पड़ जाने से साधारण आहार विहार जो वात आदि दोषों का शमन करने वाला हो, साथ ही जठर अग्नि हो, उसका सेवन करें। यानी कि हमको इस ऋतु में उन आहारों का सेवन करना है जो कैसे हों, जठर अग्नि को बढ़ाने वाले, जठर अग्नि वर्धक हों। ठीक है, शरीर शुद्धि करते रहना चाहिए, क्योंकि वर्षा ऋतु में कीचड़ आदि कीड़े मकोड़े निकल आते हैं जो शरीर पर बैठकर शरीर को दूषित करते हैं। इस वजह से हमको क्या करना चाहिए, शरीर को शुद्धिकरण करना चाहिए। तो बाहरी शुद्धिकरण हुआ, और अंदर के शुद्धिकरण के लिए क्या करना चाहिए, इस ऋतु में किसका प्रकोप हो रहा है, वात का, तो हमें वस्तीकरण कराना चाहिए। ठीक है, फिर इसमें यही सब लिख रहा है, पढ़ लीजिएगा आप। फिर आते हैं शरद ऋतुचर्या पे। देखिए शरद ऋतुचर्या, अगर आप जानते हो, मैंने वीडियो में पहले बोला भी था कि शरद ऋतु में पित्त का प्रकोप होता है। ठीक है, तो इस टाइम आपने देखा होगा शरद ऋतु, शरद ऋतु में क्या हुआ, पित्त का प्रकोप हुआ। अर्थात, अर्थात मतलब क्या होगा इस ऋतु में, कैसे डिसऑर्डर्स होंगे, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स होंगी, जलन का होना, पेट में जलन का होना, दर्द का होना, एसिडिटी का होना, कब्ज का होना, जितने भी ये सब पेट से रिलेटेड डिसऑर्डर्स हैं, इंटेस्टाइनल डिसऑर्डर्स हैं, ये किससे होंगे, किस ऋतु में होंगे, शरद ऋतु में होंगे। सर पित्त का काल है, पित्त का प्रकोप है। वर्षा ऋतु में पानी से भीगे हुए अतएव शीत युक्त प्राणियों के शरीर में पित्त का संचय क्रमश होता रहता है। उसके बाद शरद ऋतु के आ जाने पर एकाएक सूर्य की किरणों द्वारा तपे हुए प्राणियों के शरीर में वर्षा काल में संचित हुआ पित्त इस समय कुपित हो जाता है। ये हमने बताया कि शरद में क्या होगा, सूर्य की किरणें एकाएक तेज होना हो जाने से पित्त का प्रकोप होगा सर। उस पर विजय पाने के लिए अर्थात वह किसी प्रकार से पित्त जनित विकारों को पैदा ना कर दे, इसलिए तिक्त घृत का सेवन, विरेचन तथा रक्त मोक्षण कराना चाहिए। देखिए घृत क्या करेगा, इसका शमन करेगा, विरेचन क्या करेगा, इसका शोधन करेगा। ठीक है, रक्त मोक्षण कराना चाहिए, ये भी हम पढ़ेंगे आगे। जलों का विधि क्या करती है, इसमें लीच लगा देती हैं, तो वो जो पॉल्यूटेड ब्लड होता है वो उसको सक कर लेती है। आहार विधि, कैसा आहार ग्रहण करना चाहिए? तिक्त, मधुर तथा कसैले रस पदार्थों का आहार काल में भूख लगने पर सही मात्रा में, थोड़ी मात्रा में खाएं। इन्हीं रसों का क्यों सर? ये पित्त शामक हैं और हमको पित्त को ही तो शांत करना है इस ऋतु में। शाली की धान्य, मूंग, मिश्री, आंवला, मधु तथा जंगल प्राणियों के मांस का सेवन करें। अब देखिए हंसोदक बहुत इंपॉर्टेंट कहूँ तो पेपर में आने के चांसेस बहुत हैं, प्रैक्टिकल में पूछे जाने के भी चांसेस बहुत हैं। तो चलिए पढ़ते हैं। दिन में स्वाभाविक रूप से, यानी कि दिन में जिसको सूर्य की किरणों से तप जाए और रात को चंद्रमा की शीतल किरणों से शीतल हो जाए एवं वायु का स्पर्श उस पर होता रहे, ये जल अमृत के तुल्य होता है। समझे? दिन में क्या हो रहा है? सूर्य की किरणों से तप रहा है। रात में क्या हो रहा है? चंद्रमा की शीतल किरणों से शीतल हो रहा है और वायु का स्पर्श निरंतर हो रहा है। अब देखिए इसमें क्या लिख रहा है, दिन में स्वाभाविक रूप से सूर्य की किरणों से तपा हुआ और रात्रि में चंद्रमा की किरणों से शीतल, अर्थात चंद्र की एवं सूर्य की किरणों से सुशोभित तथा अगस्त तारा के उदय हो जाने से दोष रहित अर्थात पवित्र, निर्मल एवं दोष नाशक जल को हंसोदक कहते हैं। ये जल अभिसंध कारक नहीं होता, न रूक्ष होता है, ये अमृत के समान गुण वाला होता है। देखिए इसमें कुछ टर्म आए, अभिसंध कारक। अभिसंध कारक का मतलब होता है जो चैनल्स में ब्लॉकेज ना करे। ठीक है, फिर <clears throat> आगे कंटिन्यू नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के टेक केयर, घर पर रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Shashank Agrawal आपसे अगली वीडियो में मिलता हूँ। Thank you friends.